सब्सक्राइब करें सिटी न्यूद चारकन वपाए चारकन की तमाम खबरें के जुंट ने कई किसानों के लगे टमाटर के फसल को नश्ट कर दिया वहीं ग्रामिनों के अनुसार भी तीरात्री दर्जनों की संख्या में पहुंचे हाथियों ने टमाटर की फसल को पैरों से रॉन डाला जिसे लाखो रुपे का नुकसान हो गया साथ ही इसके सिकाय्ट गरामीनों ने कई बार बिभाग से की, बावजूत बन बिभाग की टीम हाथियों को भगाने में नाकाम रही, जिस कारण हाथी परते देने इस खेती से होकर गुजरते हैं, वही किसानों ने बन बिभाग से हुई नुकसान की उचित मुआवजे की मांग की है। बालो माल से पंकर सिना की रिपोर्ट जो काफी मातर में टमाटर पोन नुकसान पोंचाया गे capabilities किसान को कहीNews कमर तोड़ने जैसा दिख रहा है बहुत 1965 पिसान बहुत ऐसा सामंत भी नहीं है जमीन इन लोग के पास कम है लेकिन कम ही जमीन में अपने मेहनत से टमाटर तो बहुत अच्छा उत्पादन करने का काम लोग किया है तंग से हम समझते ही लोग काफी नुक्सान हुआ है इसमें होना चाहिए था कि फोरेस्ट विभाग को इस पर बहुत ही ठोस कदम उठा कर इस छेत्र से ही हाथियों को इस छेत्र से खड़ना चाहिए था लेकिन ऐसा बराबर पलानिंग होता है कभी पेपर मीडिया के माध्यम से हम लोग को जानकारी मिलता है कि इस तरह का बाहर से टीम बोलाया गिया है अबर इस बार हाथि को इस छेत्र से निकाल दिया जाएगा लेकिन ऐसा नमुननन हो नहीं पा रहा है भी कमाना पड़ गिया है और फसल के लिए का घटना है लेकिन पर सब्ता में पर दस दिन में कहीं न कहीं किसी न किसी गाउं में काफी नुक्सान पहुंचाया जा रहा है आंदर से टूट जा सकता है चीत मुझा मुझा इस किसानों को मिलना चाहिए था पटका है तो उसमें से पैर हाथ भी टूट गिया है अब वो लोग कहां से इलाज कराएगा यह पहली बार साइट अमाटर अगले शनार उसका सरी का जो आर्थिक छती हुआ है जल्द मोहिया कराने का काम करना एक सकति ही ओझाद अप्सकी हुआ हो एचैसा हैर चाहिए तके हैं कराएगा चाहिए Welcome जलाज